हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक माई चैनल पूर्णम इस्टिशिंग आज बताने वाले हैं अस्तर वाली ब्लाउज की कटेंग यह हमारा अस्तर है इसी डबल करका बिछाएंगे और इस पर निसान लगाएंगे हमारे ब्लाउज में लंबाई है चौद एंची लेकिन हम पंदर एंची रखेंगे आदा एंची उपर आद नेचे शेंची के मुड़े शेंची का तेरा फिटिंग है 38 इंची जिसके चाल हिस्सों में होगी सारे नौ इंची अब कमर की फिटिंग है 31 इंची जोके होगी सवा आठ इंची इन्हें आपस में मिलाएंगे और पीछी के परत में डेड़ इंची की गेहराई देंगे गली की नंजी चोडड़ाई है 50 इंची इंची ऊपके लगाएंगे और इसे की कटफिक करेंगे और इसकी कटिक करेंगे पीछे के पल्ली को काट का आगर पल्ली पर रखेंगे पसचे जाओं भेगे अब अब्ले के पीछे के पल्ली से शिक तुरें शिदा रख ते हैं अला दुट नंबहुं सब्सक्राइब लां में जा न्युद्थ निसान लगाये है आगजी हुएस्य निशन लगाएंगे चुन नठ नालिवी सारी दसपर 11 एंची पर लगाएंगे आज़ एंची उपर मुझी निसन को शिरा करेंगे चुन नठ है 4 एंची पर ये दो पर मीची से धाइपर बिला देगे, ये भी दूपर और ये भी दूपर, गली की लंबाई है साड़ी छह इंची और चोड़ाई है डाह इंची, इन्हें आपसमें बिलाएंगे और गोल सिप देंगे, गली में आदें इंची की घहराई देंगे, अब इसकी कट्टिंग कराएंगे, अब इसकी उठाके लगेंगे, अब बाजू लएंगे, इसकी लंबाई है साड़ी नो इंची, साड़ी दस इंची लंबाई रगेंगे, साड़ी दस पनिशन लगाईगे, टेंगे साड़ी पांच, तीरा है साड़ी आठ, अब इसकी लगाएंगे तो मिलाएंगे, दो इंची का एक्टान काटेंगे, अब इसकी कट्टिंग करेंगे, अब इसकी लगाएंगे, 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 अब इसके उपर अस्तरवाली बाजु रगी है और कटिंग कर देए हमारी कटिंग तयार है वीडियो पसंद आए तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आप चैनल पर नहीं है